ओके सो नाउ यहाँ पे अब हम आगे चलेंगे। तो जब मैं शो मोर पे क्लिक करूँगा तो मुझे एक पेज ओपन करना है जहाँ पे मैं कोर्सेज यहाँ पे दिखाऊंगा। ओके, आप मेरा वेबसाइट विजिट करके यहाँ पे एक आइडिया ले सकते हैं कि आगे हम कैसा क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो शो मोर पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो इस तरह का एक पेज आता है जहाँ पे साइड में वीडियोस का लिस्ट होता है और यहाँ पे वीडियो होता है और उसके नीचे डिस्क्रिप्शन होता है। तो इस तरीके का हम यहाँ पे बना सकते हैं। ओके, तो ये काफ़ी आसान रहेगा, ऐसा ही बनाऊँगा मैं। जब मैं शो मोर करूँगा तो इस कोर्स पे मैंने क्लिक किया, ये मुझे कैसे पता चलेगा? तो मैं यहाँ पे यूआरएल में सेंड करूँगा मैंने किस कोर्स पे क्लिक किया है। ओके, तो पहले तो हम एक यूआरएल क्रिएट कर लेते हैं आगे चलने के लिए। ओके, तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो एक आईडी सेंड करूँगा। तो जनरली क्या होता है, हम आईडी की हेल्प नहीं लेते हैं, हम यहाँ स्लग यूज़ करते हैं। मतलब कि जो टॉप पे आपको यही चीज़ दिखेगी यहाँ पे, मतलब ये जो टाइटल है यही चीज़ दिखेगी, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ पे कोई स्लग वगैरह ऐड नहीं किया है, तो I hope आप स्लग जानते होंगे। स्लग एक यूनिक स्ट्रिंग होता है जिसकी हेल्प से हम यूनिकली डिफाइन सर्च कर सकते हैं इस ऑब्जेक्ट को, इस कोर्स ऑब्जेक्ट को डेटाबेस में। ओके, बट हमने यहाँ पे कोई स्लग ऐड नहीं किया, तो आइए स्लग ऐड कर लेते हैं। तो स्लग ऐड करने के लिए हमको मॉडल में चेंज करना पड़ेगा। तो चलते हैं मॉडल्स में, कोर्सेज डॉट पी वाई में यहाँ पे हमें ऐड करना है स्लग। ओके, तो स्लग यूनिक होता है और नेम है उससे मिलता जुलता होता है, ठीक है। सो यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ स्लग, और यहाँ पे मैंने कहा ये कैर फील्ड है, इसका जो मैक्सिमम है थर्टी है, तो इसको मैं मैक्सिमम फिफ्टी कर देता हूँ, ठीक है। इसको भी मैं फिफ्टी कर देता हूँ नेम को। Now null is equal to false है, तो मैं इसको भी null is equal to true कर देता हूँ। परफेक्ट। हाँ, ट्रू इसलिए क्यों है क्योंकि इसमें अगर मैं फॉल्स करूँगा तो मुझे डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट करनी पड़ेगी, और डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट करूँगा तो क्योंकि ये यूनिक रहता है तो मैं यूनिक भी सेट नहीं कर सकता, क्योंकि नल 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 तीन बार जाएगा तीन कोर्स में, तो यूनिक वाला जो कंस्टेंट है वो भी सेट नहीं हो पाएगा। तो पहले मैं इसको डेटाबेस में वैल्यू सेट कर दूंगा और उसके बाद मैं इसको यूनिक मार्क कर दूंगा, तो नेक्स्ट टाइम के लिए जो है ये यूनिक काम करने लगेगा, ठीक है। तो नाउ चल चलते हैं, इसको सेव कर लेते हैं। अगेन चलते हैं यहाँ पे, मैंने कहा कंट्रोल सी, देन यहाँ पे मैं कहूँगा Python manage dot P Y, and then यहाँ पे मैं कहूँगा make migrations, make migrations. Okay, ठीक है। Now again मैं इसको कहूँगा मेक माइग्रेशन हो गया। नाउ इसको मैं कह देता हूँ माइग्रेट। ओके, परफेक्ट है। Now again run करेंगे सर्वर को। सो अगेन हमने कहा Python manage dot P Y run server. Okay, server run हुआ। चलते हैं एडमिन पैनल पे। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा स्लैश एडमिन में, ये आ चुके हैं एडमिन पैनल में। कोर्सेज में जाएंगे तो यहाँ पर जो angular एडवांस है इसमें स्लग फील्ड है वो यहाँ पे नल है, तो इसमें स्लग ऐड कर देता हूँ। मैंने इसमें क्या दिया, angular underscore advanced. Okay, ये हो गया। आ, ये यूनिक रहता है, मैं किसी और में angular ये नहीं कर पाऊंगा। अभी तो कर सकता हूँ कि डेटाबेस में मैंने यूनिक सेट किया ही नहीं है, तो अभी मैं इसको कर सकता हूँ डुप्लीकेसी, बट मैं बाद में नहीं कर पाऊँगा जब मैं इसको यूनिक कर दूंगा। सो अगेन चलते हैं django बेसिक्स में, यहाँ पे भी मैं सेट कर देता हूँ। मैंने कहा Django underscore basics underscore कुछ भी हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। जस्ट मैंने कहा Django underscore basics, now save किया। चलते हैं express J S and Mongo D B code है मेरे पास, इसमें भी मैं सेट कर देता हूँ। मैंने कहा express dash Mongo. Okay, now हमने इसको कहा सेव, परफेक्ट है। नाउ अब मैं क्या करूँगा, इसको यूनिक मार्क कर दूंगा और null is equal to false कर दूंगा। ओके, सो यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ null is equal to false and then unique is equal to यूनिक इज इक्वल टू हमने इसको कर दिया ट्रू। ओके, नाउ सेव किया, अगेन माइग्रेशंस मेक माइग्रेशन ये करेंगे तो अगेन हमने इसको कहा C L S and then यहाँ पर हमने कहा मेक माइग्रेशंस। ओके, सो यहाँ पे ये ऑप्शन आता है कि आप स्लग सेट कर रहे हो जो कि नॉट नलेबल है, तो अगर कोई ऐसा कोई फील्ड है जो कि नहीं है तो उसमें हमको क्या करना है ये आपको यहाँ पे बताना है। तो पहला है provide on off default now, okay, then ignore for now, तो मैंने सेकेंड वाला क्लिक किया एंड देन एंटर प्रेस किया तो ये इग्नोर हो गया, परफेक्ट है। नाउ अब हम यहाँ पे कहेंगे माइग्रेट, सो ये हो गया माइग्रेट एंड देन रन करेंगे सर्वर को, सो रन हो गया। नाउ चलते हैं पेज को किया रीलोड, angular एडवांस है, ठीक है। तो अभी देखोगे इसका जो स्लग है मैं इसको कॉपी करता हूँ और सेम स्लग मैं दूसरे वाले में भी अप्लाई करके देखता हूँ, ठीक है। सो मैंने इसको यहाँ पे अप्लाई किया, एंटर प्रेस किया तो क्या आया, करेक्ट वैल्यू देना, course with a slug already exist. Okay, अगर मैं कुछ भी नहीं देता हूँ, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे क्या है, फील्ड इज रिक्वायर्ड, तो परफेक्टली ये काम कर रहा है। ओके, नाउ यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूँ उसको, मैंने इसको कर दिया Django underscore basics underscore course, ये इसका स्लग है। ओके, देन एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे हमने स्लग ऐड कर दिया। अब मुझे क्या करना है कि जो हमारा साइट है यहाँ पे जाएंगे, जब मैं करूँगा शो मोर पे क्लिक तो मुझे यूआरएल चेंज करना है और वो स्लग पास करना चाहिए सर्वर पे हम उस स्लग को रीड कर पाएँ और फिर हम नेक्स्ट पेज दिखाएंगे जहाँ पे ये वाला जो कोर्स है वो हमको दिखेगा। ओके, तो शो मोर पे क्लिक क्लिकेबल बनाना है इसको, तो इसके एंकर में हम यूआरएल ऐड करेंगे। सो उसका यूआरएल क्या होगा वो देख लेते हैं। सो ये जो बटन है शो मोर का, ये रहा शो मोर का बटन, इसमें एच रेफ है, यहाँ पे कुछ नहीं है। तो यहाँ पे हमको यूआरएल ऐड करना, तो मैंने कहा स्लैश, और यहाँ पे हम, यहाँ पे मैं कहूँगा जो पेज का नाम रखना चाहता हूँ मैं उसको कहूँगा कोर्स। ओके, जो नेक्स्ट पेज आएगा वो होगा कोर्स, कोर्स के बाद स्लैश करके मुझे यहाँ पे एक आईडी जो है पास करनी है। ओके, सो क्वेश्चन मार्क करके हम आईडी पास कर सकते हैं या फिर स्लैश करके डायरेक्टली उसका स्लग पास कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं उस स्लग पास करूँगा जो कि डायनेमिक वैल्यू है, तो कर्ली ब्रैकेट का यूज़ किया। देन यहाँ पे मुझे पास करना है कोर्स डॉट स्लग, तो जो कोर्स का स्लग है वो मुझको यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, नाउ पेज को अगेन रीलोड करेंगे। नाउ शो मोर पे अगर मैं माउस ओवर करता हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पे एक यूआरएल है, यहाँ पर आप देखेंगे ये शो मोर, ये आ गया एक्सप्रेस मोंगो, इसमें आ रहा है जेंगो बेसिक्स, इसमें आ रहा है angular advance. Okay, so click किया तो ये आ गया। अभी इसको हमने हैंडल नहीं किया, सो इसको हम करेंगे। ओके, अब बैक आते हैं, ये आए, हमने कहा शो मोर तो ये आ गया, यहाँ पर आया जेंगो बेसिक्स। नाउ अगेन चलते हैं, इस पर क्लिक किया तो ये आ गया। तो अब हम सर्वर में इसको रीड करेंगे और रीड करने के बाद हम इस angular एडवांस का जो, के लिए जो पेज है, जो वीडियोज़ हैं सारी यहाँ पे हम उसको शो करेंगे।